ओके future officers, so moody's ratings, जो की इंडिया की GDP forecast करती है, इन्होंने इंडिया की GDP forecast की है, fiscal year 25 की, जो की इन्होंने 6.6% बताया है, और fiscal year 26 में यही GDP इन्होंने 6.2% बताई है, यह दोनों काफी important है, exam के point of view से, इसको याद कर लेना, और 37 में इसने estimate किया है, कि जो loans NBFCs provide करेंगे, non banking financial companies, वो increase होंगे, grow करेंगे 15% से, next 12 to 18 months में, यह भी important है, exam में पूछ सकता है, इसके बाद हम science and tech finish करेंगे, आज रात तक anyhow कोशिश करेंगे करने की, और इसके बाद हम June 1st and 2nd week का national शुरू कर देंगे, और किसी भी lecture के आपके notes नहीं बनाने में हमेशा हर lecture में बोलता हूँ, इसकी जो notes PDF है, वो आपको telegram channel and group में मिल जाएगी, यह telegram group का नाम है, at the rate right approach underscore banking, जब बीच में दिख रहा है, आपको नीचे एक space ही है, यह underscore होता है, ठीक है, और यहाँ पर है at the rate right approach underscore youtube, इन दोनों को जोइन कर लेना, और यहाँ पर आपको हर एक videos की PPT, प्लस इनके notes PDF, सब कुछ आपको मिल जाएगा, अप्रेल और माई का complete माई मन्त send हो चुका है, अप्रेल हमारा लगबग 55 pages के अंदर finish हुआ है, और माई मन्त हमारा मात्र 42 pages में finish हो चुका है, और यह जो सारे notes PDF है ना, यह बहुत important है, या यानि कि अगर आपने इतना भी कर लिया, तो आपके marks exam में topers में आएंगे, इतनी guarantee है, condition है, 8 to 10 times आपको revision करना है, mandatory है, बाकी जो बच्चे group में है, उनसे आप discuss कर सकते हो, तो without any further delay हम शुरू करते है, आज का अपना lecture, अब यहाँ पर पहले news शुरू होती है, इंडिया का ज capitalization, वो GDP ratio के मुकाबले 140% increase होआ है, जो की 15 साल में highest है, कितने साल में, 15 साल में, market capitalization होता क्या है, जैसे मान लो कि कोई भी company है, उस company के जो share price है, उसकी per share की जो value है, वो 50 rupees है, multiply by, उसकी जो total shares है, जो की market में है, वो मान लेते हैं 500 है, ठीक है, total share की quantity, तो यह multiply होगा, फिर जो इनका answer आएगा, 25 यह, 25,000, यह है इस company की total market capitalization, तो यह आपको याद रखना है, total market capitalization, ठीक है, इस तरीके से पूरा निकाला गया है companies का, और वो हम बात करते हैं अब detail में, तो Bombay Stock Exchange, BSE, जो की Asia की सबसे पहली stock exchange company है, as well as यह 1875 में establish की गई थी, और यहाँ पर इन्होंने report किया है, इन्होंने बताया है, कि जो India का market capitalization है to GDP, यहने की gross domestic product, वो कितना हुआ है increase, वो 140% से increase हुआ है, जो की 15 साल में highest है, अब आपसे exam में यह पूछ सकता है, कि according to BSE, इंडिया का, जो market capitalization है to GDP ratio, वो कितने % से increase हुआ है, और कितने सालों में, तो 140% याद रखना है आपको, और 15 years, यह भी याद रखना है आपको, last year 96% था, बस यह थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है, और जो सबसे ज़ादा grow हुआ था, वो कोन से year में हुआ था, market capitalization to GDP, जिसको हम MCAP बोलते हैं, वो December 2007 में हुआ था, MCAP to GDP ratio, ठीक है, तो यह भी याद रखना year भी, वो सकता है, total MCAP of BSE listed companies, अब जो companies यहाँ पर जिनका data निकाला गिया है, उनके data में जो total MCAP आया है, वो 5 trillion dollar rupees आया है, ठीक है, rupees नहीं, sorry, 5 trillion dollar आया है, और यह 6 महिने का data है, November 2023 से compare किया है, उस time यह 4 trillion dollar रुपे था, और अभी कितना हो चुका है, 5 trillion dollar हो चुका है, यह याद रखना, अब यहाँ पर जो total MCAP है, जो हम बात कर रहे थे अभी, जो कि 5 trillion dollar था, यह 4,3057 companies का निकाला गिया है, BSE का, तो यह भी याद रखना, कितनी companies थी, और अगर हम देखें, रुपी में, तो it is 414 trillion रुपीज, या तो उसको हम बोल सकते है, 5 trillion dollar, या फिर we can say, 414 trillion रुपीज, और यह जो अभी इंडिया का जो current GDP है, वो कितना है, 296 trillion रुपीज, जो कि fiscal year 24 का है, यह भी याद रखना आप, यहन्ने कि 31 March, 2024 तक की बात हो रही है, टोटल जो companies है, BSE में वो कितनी है, 5,309 companies है, लेकिन जो data निकाला गिया है, वो निकाला गिया है, 4,357 companies का, BSE 30, क्या होती है, यह 30 largest companies होती है, जो कि listed company है, BSE में, Bombay Stock Exchange के अंदर, जिसके हम बात कर रहे हैं, और इसको हम Sensex नाम से भी जानते हैं, तो आपसे exam में पूर सकता है, कि how many largest companies are there listed in the BSE, तो you have to tell them, it is 30 companies, या फिर Sensex भी we can save, और BSE established हो था 1875 में, आपको मालूम होना चाहिए, इसको याद करो अच्छे से, और यह Asia का पहला stock exchange company है, Asia का, याद रखना है Asia का, वर्ल्ड का नहीं, Asia, total listed companies, national stock exchange, अब देखो, दो होती है, एक BSE और एक NSE, आपने सुना होगा, तो BSE के हमने बात कर ली, total 5309 companies है, और NSE में total 2389 companies है, 7-9, 2003-79, राइट, अब यहाँ पर हम चलते हैं, अगली slide पे, अब जैसे हमारा BSE 30 था ना, Bombay stock exchange में, 30 जो largest companies थी, उसको हम BSE 30 या फिर Sensex बोलते हैं, ऐसे ही जो हमारा national stock exchange है, उसमें हम Nifty 50 बोलते हैं, जो 50 largest company है, उसको हम बोलते हैं, Nifty 50 NSE में, ठीक है, यह भी याद रखना, अब BSE found हुआ था, 1875 में, और NSE कब found हुआ था, 1992 में, बहुत जादा late, ठीक है, और जो NSE का operation था, यह April 1993 में, शुरू हुआ था, तो यह भी याद रखना, established हुआ था, 1992 में, बना था, लेकिन operation, यानकी संचालन, इसका 1993 में हुआ था, अप्रिल 1993 में, NSE का, the 15 year high growth, of 140%, जिसके हम बात कर रहेते, वो इसलिए हुई है, क्योंकि, 61% increase हुआ है, in market capitalization, of all companies, since the end of 2023, आपसे पूछ सकता है, कि March 2030 के comparison में, March 2024 तक, कितना percent increase हुआ है, MCAP of all companies में, तो वो हुआ है, 61%, इसको बोलना मत, बहुत important है यह, 140% total value है, MCAP की, लेकिन अगर बात किज़े, comparatively, कि कितना एक साल में increase हुआ गया है, तो वो 61% था, आपने देखा होगा, पहले 96% था, हमने बात की थी, फिर 41% increase हुआ है, तो यह कितने का difference है, यह अलग बग 44 का difference है, अब इसके according निकाला गिया है, बस यह आपको याद रखना है, B.S.E. Chairman, कोन है अमारे, इनका नाम याद रखेगा, important है, आपको याद होना चीह है, श्री प्रमोद अगरवाल जी, B.S.E. Chairman है, Bombay Stock Exchange Chairman, और MD CEO अलग है B.S.E. के, वो है S. Ramamurthy जी, तो दोनों को याद कर लो, अच्छे से, बोलना मत, National Stock Exchange के MD CEO कोन है, तो आशिश कुमार चोहान जी है, कोन है, आशिश कुमार चोहान, इसको भी याद रखना है, अब आते हैं अगली न्यूस पे, तो क्राइसिल रेटिंग, जैसे हमारा मुडी रेटिंग है, इसी तरीके से एक क्राइसिल रेटिंग भी है, जो कि एक्जाम में कई वर पूस लेता है, इनके मताबिक, जो बैंक की क्रेडिट ग्रोथ है, क्रेडिट क्या होता है, जब हम 16 परसेंट थी, फिसकल एयर 2024 में, यहने कि 31 मार्च 2024 तक 16 परसेंट था, बैंक क्रेडिट ग्रोथ, लेकिन फिसकल एयर 2025 में 200 बैसिस पोइंट, याद रखना, 100 बैसिस पोइंट की वैल्यू जो होती है, वो 1 परसेंट होती है, 10 बैसिस पोइंट के वैल्यू कितनी होती है, 0 0.1% होती है और 1 basis point की value होती है 0.01% यह भोलना मत तो 200 basis point से decrease होके यानि कि 2% से decrease होके यह 14% आ जाएगी fiscal year 2025 में ऐसा कहना है क्रैसिल रेटिंग का किसके लिए bank credit growth या bank landing growth भी हम बोल सकते हैं लेंडिंग मतलब पैसा देना उधार देना क्रैसिल रेटिंग के MD को उने important है इनको याद करो गुरुपरीद शटवाल जी है तो गुरुपरीद शटवाल जी हमारे MD है क्रैसिल रेटिंग्स के भूलना मत इनको उसके बाद हम चलते हैं आगे अगली न्यूस पर अब यहाँ पर अगली न्यूस में देखते क्या बता रहा है अब यह बात हो रही है मूडी की अब ने अभी बात की थी क्रैसिल की जिसमें उसने बताया था कि bank की जो credit growth है bank credit यानि कि loan loan बोलो या फिर lending बोलो बात एक ही है आपसे interview में पूछ सकता है कि bank किस-किस से पैसा कमाता है तो आपको वहाँ पर बताना पड़ेगा कि loan से landing से फिर credit से तिनों एक ही बात है इनसे bank पैसा कमाता है तो मूडी ने बोला है कि जो इंडिया की economy है वो 2025 में 6.6% रह rating ने estimate किया है कि इंडिया की जो GDP है fiscal year 25 में कब से कब तक 1 April 2024 से लेकर 31 March 2025 ये आपको याद रखना है चिक है तो इसमें जो GDP growth है इंडिया की वो कितनी रहने वाली है 6.6% रहने वाली है 25 में और 26 के अंदर ये 4.4 से decrease होके 6.2% आ जाएगी ये दोनों आपको याद होने चाहिए बहुत ज़्यादा important है अगर मैं examiner होता ये question पका देता economics के अंदर आपको and it is estimated that loans provided by NBFCs अब moody rating का कहना है कि जो NBFCs है non banking financial companies है यानि कि जो bank नहीं होते उनका जो loans है वो grow करेगा कितने से 15% से अगले 12-18 मैंनों में यानि कि 1-5 साल के अंदर इसको भी याद रखना है बहुत important है क्योंकि moody's ने बोला है तो important हो जाता है okay and जो loan growth है year in year NBFCs की वो increase हुई थी 20% से लगबग 21% है मान सकते कब 2023 में अब ये year-year की बात कर रहा है यानि कि एक जनवरी से लेकर और 31 December तक की बात कर रहा है 2023 की इसमें जो increase हुआ था loan growth का वो 20.8% या फिर 21% भी आप roughly याद कर सकते हो ये भी आपको याद रखना है और ये क्यों हुआ था क्योंकि housing और retail दुकानों वगरा के लिए या गाडियों वगरा के लिए loans की demand जादा आ रही थी इसलिए ये इतना increase हुआ था ये भी याद रखना है December 2023 में अब यहाँ पर एक important news है इसको आप याद को रहा है एक्जामें पूछ सकता है आपसे RBI ने risk weight, risk weight क्या होता है मादनों कोई भी unsecured loan होता है unsecured loan में कौन-कौन से आते है personal loans आ सकते है जिसमें कोई collateral जमान नहीं होता collateral क्या होता है कोई भी चीज गिरवी हो जितना आपने bank से loan लिया है जब वो चीज जमा नहीं होगी बैंक के पास तो वो unsecured loan में आ जाता है अब ऐसे में RBI ने देखा कि इनकी demand बहुत ज़ादा बढ़ रही है बैंकों में और बैंक बहुत ज़ादा issue कर रही है ये unsecured loans customers को तो इन चीजों पर रोग थम लगाईज़े control किया जाए तो RBI ने किया कि risk weight को increase कर दिया यानि कि जितना आप loan दोगे unsecured loan दोगे उसमें आपको उसका risk weight रफना पड़ेगा जो की 25% से बढ़ा दिया गया है अब देखते न्यूस किया है तो December 2023 में RBI raised risk weight of unsecured retail loans जिसको हम personal loans भी बोल सकते हैं 25% से कितने से 25% से औरे दोनों के लिए वा था bank के लिए भी और NBFC के लिए भी इसको याद रखना इसका आगे है detail में अब यहाँ पर देखो risk weights on banks अब भी banks की बात हो रही है फिर ने से यहाँ पर NBFC की बात होगी तो confuse मत हो रहा भी हम bank की बात कर रहे है तो risk weight on banks unsecured personal and consumer loans retail loans हम बोल सकते हैं यह increase कर दिया गया था 125% पर 100% से यह आपको याद रखना है कि पहले 100% था banks का unsecured personal loans का risk weight रखना लेकिन अब वो 125% रख दिया गया है bank के लिए और साथ ही साथ bank के जो credit cards है जो की bank issue करता है वो भी उसका भी risk weight 125% से increase करके 1500% कर दिया गया है तो दोनों अलग चीज़े हैं यह हो रही है बात credit card की और यहाँवर हो रही है बात unsecured personal या फिर consumer loans की दोनों अलग चीज़े हैं तो unsecured personal या फिर consumer and credit card पे 125% से 2500% अब हम बात करतें NBFC के तो जो risk weight NBFC के लिए बताया गया है unsecured personal या फिर consumer loans और साथ ही साथ same credit cards के लिए वो 100% से increase करके 125% कर दिया गया है यहनकि credit card plus unsecured personal loan या फिर consumer loan के लिए 100% से दोनों के लिए 125% कर दिया गया है यह आपको याद रखना है बूलना मत मिलकुल भी अच्छा RBI ने यहाँ पर एक exception डाला है कि जो NBFCs है उनको micro finance जो छोटे छोटे लोन होते है उनके लिए risk weight रखने के अवशक्ता नहीं है यह याद रखने एक्जाम में पूछ सकता है आपसे statement based question के अंदर कि ऐसा है क्या तो आपको yes या no बताना है और एक दिन आपका भी ऐसे NBFC होगा अगर आप ममी से बोलते हो कि ममी एक दिन मेरा भी NBFC होगा और ममी बोलते है फिर पापा बोलते है बेटा जाके हुआ कर ले बनाऊं तरह NBFC तो आप भी relate कर सकते हो इस बच्चे के emotion किते ने जादा destroy किये जा रहे है तो Moody's rating के जो president है वो कौन है Michael West है North नहीं है East नहीं है South नहीं है याद रखना Michael West हमारे Moody's rating के president है अच्छे से याद कर ले ना भूनना मत headquarters कहां पर है Moody's का New York USA में है I guess market if I'm not wrong ओके तो आगे चलते है भारत अर्थ मोवर्स लिमिटिड बी ए एमल अभी important है दोनों न्यूस और Northern Coalfields लिमिटिड तो भारत अर्थ मोवर्स लिमिटिड प्लस में Northern Coalfields लिमिटिड इन दोनों का collaboration हुआ है जिसमें Northern Coalfields लिमिटिड प्रवाइट करेगा 250 करोड रुपिया किसको भारत अर्थ मोवर्स लिमिटिड को बी एमल को जिसमें बी एमल 28 कितनी 28 units यहने की 28 BH 100 rear dump trucks यह जो आप देख रहे हैं यहाँ पर यह वाले so 100 BH 100 rear dump trucks जो की mining operations के लिए यूज होते हैं वो सप्लाई करेगा Northern Coalfields लिमिटिड को कौन भारत अर्थ मोवर्स लिमिटिड भारत अर्थ मोवर्स लिमिटिड एक नवरतरन कंपनी है याद रखना है इसको और यह Ministry of Defence के अंतरगत आती है यह भी याद रखना है भारत अर्थ मोवर्स लिमिटिड के चेर्मेन NMD कोन है शंतनो रोई जी है यह भी याद रखना है क्योंकि एक नवरतरन कंपनी है तो उनके MD CEO इंपोर्टेंट हो जाते है हेड़कॉर्टर काम पर है करनाटगा बैंगलोर में है और आप आते अगली नियूस पर तो यहाँ पर SBI की ECOREP रिपोर्ट है तो उनके मताबिक SBI ECOREP रिपोर्ट याद रखना तो SBI ECOREP रिपोर्ट में बताये गिया है कि इंडिया की जो GDP है वो 8% से टच करेगी फिसकल एर 2024 में ऐसा SBI ने बताया था ECOREP रिपोर्ट में और आप कितनी हुई है GDP आप मुझे बताओगे मैंने आपको RBI की निजमें बताया था कि कितनी गई है जिसमें NSU ने डाटर रिविल किया था तो इंडिया की GDP है SBI ECOREP के आकोर्डिंग फिसकल एर 2024 की 8% रहेगी ऐसा प्रोजेक्ट किया गया था और अब जो Artificial Neutral Network है SBI ECOREP का उन्होंने 7.4% GDP प्रोजेक्ट की है किसकी फिसकल एर 2024 की अब देखते हैं कितना क्या रहेगा Global Headline Inflation जिसमें की Food and Fuel सिनलेड होता है तो Global Headline Inflation Will Decrease वो गटेगा कितने से 6.8% 2023 में S1 का कहना है 5.9% 2024 में और 4.5% तक आ जाएगा 2025 तक यानि कि देखा जाए तो यहाँ पर पहले –.9% का डिकलाइन हुआ है फिर यहाँ पर अगेन लगबग – 1.4% का डिकलाइन हुआ है तो याद रखना 6.8% 5.9% और 4.5% 23, 24 और 25 में Headline Inflation Decrease होगा according to SBI Eco-Rev Report बाकी इसमें इतना कुछ important है नहीं SBI का बना था 1 जुलाई 1955 में बना था टेगलाइन है The Banker to Every Indian SBI के Chairman को ने मुझे Comment section में बताओ देखते कितने बच्चों को मालूम है मुझे लगता है काफे बच्चों को मालूम होगा अल्रेडी अच्छा ये बताओ कि SBI में कितने MDs होते है मुझे ये बताओ आप ये तो मैं आपको बताई दिया 4 MDs होते से लग कोई नी छोड़ो इसको आगे देखते है कभी कबारना मैं भावनों में बैज आता हूँ बुरा मत मारीगा तो Radices India एक कंपनी है जो की Reliance बैग्ड है यानि कि इसको Reliance सपोर्ट करता है financially तो Radices India का कोलाबरेशन है Nokia के साथ Tech Mahindra के साथ Knet प्लस Mobile Networks और एक Tally Cell Mobile Networks और Tally Cell ये दोनों कंपनी गाना की है तो Radices India Nokia, Tech Mahindra, Knet Mobile Network Operators and Tally Cell टोटल छे कंपनी का कोलाबरेशन हुआ है जिसमें एक consortium इन्होंने बनाया है यानि कि एक group बनाया है साथ मिलके जो कि क्या करेगा 5G launch करेगा कौन सी कंट्री में? गाना कंट्री में याद रखना गने गने बादलों पे 5G चलाइला में सेंटा क्लोस का ऐसा कहना है तो ये आपको याद रखना है गाना कंपनी में ये Radices India, Nokia, Tech Mahindra, Knet Mobile Network Operators और Tally Cell इस सब मिलके 5G service launch करेंगे अब आते अगली नियोस पे अभी हमने पढ़ी थी नियूस भारत Earth Movers Limited की National Coal Fits के साथ अब ये नियूस है भारत Heavy Electricals Limited की तो भारत Heavy Electricals Limited ने कोलाबरेशन किया है भाभा Atomic Research Center ये भी important news बन जाती है अब इसमें क्या करेंगे पचास किलोवाट का Alkaline Electrolyzer System Hydrogen Production के लिए ये काम करेंगे इस पे और ये Commercialize करेंगे अलग-अलग sectors के लिए यानिकि उनको बेचेंगे उनको प्रवाइड करेंगे कौन-कौन Fertilizers, Steel Company, Transportation, एसेटरा तो पचास किलोवाट का Alkaline Electrolyzer System for Hydrogen Production पे काम करेंगे और ये जो पूरा प्रोसेस है ये इंडिया का आत्म निर्बर भारत अभियान और National Green Hydrogen Mission पे अचीव करने पे काम करेगा बस इतना सा इस न्यूज में बागी कुछ important नहीं है तो ये याद रखना अब आते हैं अगली नियूज पे तो Reliance Industry का agreement हुआ है एक Norway की company है Norway country है याद रखना एक्जाम में पोस्ट लेता है कभी कबार कि ये company कौन सी है कौन सी country की है तो NEL ASA कौन सी NEL ASA company कहां की है Norway की है इसके साथ किसने collaboration किया है Reliance Industry ने collaboration किया है किस चीज के लिए electrolyzers के लिए जो की hydrogen production के लिए काम में आएगी अब देखते है आगे इसकी news किया है तो Reliance Industries ने collaboration किया है NEL Hydrogen electrolyzers के साथ जो की company Norway की है country का नाम भूलना मत और company का नाम भी मत भूलना डोनों company का जिसमें ये electrolyzers पे काम करेंगे for the production of green hydrogen में superman electrolyzers का फैन कभी अगर एग्जाम में भूलता हो तो मुकेशंबानीजे को superman में याद कर लेना और Reliance is licensed by NEL Hydrogen NEL Hydrogen ने authorized किया है Reliance को कि वो alkaline electrolyzers manufacture कर सकता है Reliance Industries का goal है कौन सा goal है 111 ये एग्जाम में पूर सकता है आप से क्या है इसका मतलब 1 kg of green hydrogen एक से हो ये हो गया available for 1 dollar in a decade यानि की 10 सालों में 10 years में तो ये याद रखना 111 यानि की 1 kg of green hydrogen available for 1 dollar in a decade यानि की 10 सालों में तो ये आपको याद होना चीए for green hydrogen production और जो global goal है दुनिया का वो कीतना है 2030 तक 2 dollar per kg green hydrogen प्रवाइड करना है government का target है कि government को 50 gigawatt renewable energy install करनी है 2030 तक ये एक्जाम में पूस सकता है important है इसको भूलना मत 2030 तक government का target है कि 500 gigawatt renewable energy install करनी है अच्छे से याद कर लेना और इस 500 gigawatt में से कितनी solar energy होगी तो वो होगी 280 gigawatt की इस 500 gigawatt में से ये भी याद रखना अच्छे से इसी news में इंडिया की जो rank है renewable power capacity में वो कितनी है globally fourth rank है wind power capacity में कितनी rank है fourth rank है global level पे पूरे world level पे और solar power capacity में fifth rank है इन सभी rank को याद कर लेना अच्छे से बोलना बिल्कुल भी मत अगर एक्जाम में आगे और आपसे कोशन छूट गया तो डाट सुन लोगे मेरे से तो इसलिए अच्छे से इसको याद करने ना इंडिया is the third largest ये भी याद कर रखो third largest energy consumption country यानि की electricity वगरा के लिए जो consume करती है country सबसे ज़ादा energy वगरा वो कौन है इंडिया है third largest पे ये भी याद रखना तो fourth पे यहाँ पर देखलो एक बार third पे हमारी होगी energy consumption के लिए इंडिया fourth पे हमारी होगी renewable के लिए plus wind के लिए और fifth पे हमारी होगी solar के लिए इसको याद रखना 100% FDI foreign direct investment यानि की बाहर की जो entities है individuals है वो renewable energy में invest कर सकते है 100% तक government of India ने authorized कर दिया गया था इसको भी याद रखना पूस सकते है कि कितने परसेंट तक FDI allowed है renewable energy के अंदर तो 100% है अब आज़ा अगली news पे तो rail India technical and economic service limited है जिसको हम rights बोलते है rights ये R.I.G.H.T.S. E.S. वाला rights है यानि की Rail India Technical and Economic Services Limited और इसने collaboration किया है बांगलादेश के साथ बांगा बाबू अब यहाँ पर क्या करेंगे ये 200 ग्रोड गोज यानि की railway track passenger जो carriage होंगे वो supply करेंगे बांगलादेश को जिसकी कीमत होगी रुपीज में होगी 915 करोड रुपिया और डॉलर में होगी 111 मिलियन डॉलर इन दोनों को दियाद रखना मेन तो ये है important 111 मिलियन डॉलर बट इसको भी बोलना मत 915 करोड कुछ नहीं पता है examiner का कौन सा दिदे दोनों में से और ये amount कौन फंड कर रहा है तो ये amount European Investment Bank बंगलादिश की तरफ से फंड कर रहा है जो कि लक्षम बर्ग में है और ये 5 साल का contract है इतना ध्यान रखना राइट्स जो कि एक नवरतन कंपनी है और भारत Earth Movers Limited भी एक नवरतन कंपनी थी आपको मैंने बताये था तो राइट्स के CMD को उने Chairman NMD वो है राहूल मिठल जी ये भी आपको याद रखना है Headquarter का आपने Gurugram Haryana ये भी याद कर लेना बंगलादिश की PM को उने एक हसीना शेक हसीना जी है तो ये PM है मंगलादिश की और करेंसी को उने टका T-A-K-A टाका टाका टका कुछ भी बोलो बस याद कर लो अब आते हैं अगली न्यूस पर ये बात उरी यूनिकोन कमपनी के तो अभी तक इंडिया के तीन यूनिकोन बन चुके है अभी खाल फिलाल में न्यूस आई है कि थर्ड यूनिकोन इंडिया में बनाए जिसका नाम है पोर्टर हैरी पोर्टर का भाई है पोर्टर P-O-R-T-E-R जो की एक लोजिस्टिक कमपनी है सकते हैं आप यहाँ पर कंटीनर है तो एक लोजिस्टिक सर्विसिस कमपनी है यह याद रखना अब यह करेगा क्या देखते हैं आगे तो लोजिस्टिक सर्विसिस कमपनी जिसका नाम है पोर्टर कभी नाम भूल जाओ तो हैरी पोर्टर याद कर लेना कि खौफ में रहने का मैसल्फ हैरी पोर्टर कितना क्यूट लग रहा है प्यारा सा और यहां पर यह थर्ड यूनिकॉण बना है और यूनिकॉण कमपनी वो होती है जिसकी वैलुएशन एक बिलियन डूलर होती है एक्जाम में पोछ लेगा याद कर लो पता होना चीए बेसिक चीज है और जो बाकी के पहले के दो थे जिसमें से एक बना था कुरुत्रीम करके कि करुत्रीम जो की ओला कमपनी का है और यह पहला यूनिकॉण था जो की जन्वरी दोजार चोबिस में बनाया गया था अगर आप से एक्जाम में यह पूछे कि in the starting of 2024 कौन सी कमपनी फर्स्ट यूनिकॉण बनी थी तो यू शुड़ नो इट इस कुरुत्रीम के आर यू टी आर आई एम जो की ओला की कमपनी है सबसीडरी है और यह एक artificial intelligence startup है यह भी याद रखना ठीक है artificial intelligence startup है यह और ओला के founder और chairman को ने भाविष अगरवाल जी इनको भी याद कर लो भूलना मत यह important important चीज है भूलना मत अगडम बगडम तगडम इसको टकला करदम भूम अगर आपने एक option भूल गए exam में तो आपके साथ यह होने वाला है भूलना मत third company बनी है जो की logistic company है porter और जो दूसरा unicorn बना था वो एक fintech firm था कौन सा firm था fintech firm था जिसका नाम था perfios P-E-R-F-I-O-S जो की mid-march 2024 में बना था अगर आपसे यह पूछे कि quarter 4 2024 में कौन सी company unicorn बनी थी तो वो होगी perfios ऐसे exam में पूछ लेता है तो इस तरीके से सोचो last year कूछा भी था ऐसे RRB में I guess means में तो अगर वो पूछता है कि quarter 4 2024 से पहले पहले कौन-कौन सी unicorn बनी थी 2024 में तो एक हमारी होजेगी perfios और एक हमारी होजेगी crew trim जो की ola की company है अगर वो यह पूछता है कि quarter 4 2024 के बाद कौन सी company unicorn बनी थी तो वो कौन सा होगा Porter Harry Potter का भाई Porter जो कि एक logistic company है इस तरीके से याद करना आपको बोना मत और जो company है हमारी third unicorn company है इसके confounder तीन है कौन-कौन से है उत्तम परनव विकास ऐसे याद कर लो उत्तम परनव विकास राइट headquarter conference का बैंगलोरू करनाटका में है अब आते हैं अगली ख़बर के यह हमारी second last news है तो Indian Oil Corporation ने IOCL ने collaboration किया है collaboration नहीं किया basically एक इंडिया का पहला superior 100 octane यह याद रखना नाम बोलना मत बिल्यकुल भी important है 100 octane premium fuel जिसका नाम है क्या नाम है XP100 यह भी याद रखना XP100 यह export किया है कहां पर Lanka Indian Oil Corporation में जो कि इसी की subsidiary है श्रिलंका में और कहां से export किया है जवाहर लाल नहरू port से जो की नावा शेवा नवी मुंबई में situated है महराष्ट्रा के अंदर कभी भूल जाओ तो यह याद रखना कि XP100 और port को देखके नहरू जी यह सोच रहे थे कि मोई नाम के port से XP100 fuel श्रिलंका के export किया जा रहा है यह याद रखने ना अब आते हैं अगली न्यूस पे Tata Steel और ESO यानि की Electric System Operator जो की कौन सी कंपनी का है UK-based कंपनी है National Grid PLC National Grid PLC कंपनी है UK की इसी की एक कंपनी है जिसका नाम है Electric System Operator इसके साथ मिलके collaboration करेगा Tata Steel जिसमें यह Power Infrastructure बनाएगा जो की इसके Port Talbot Site को ओके तो इसका जो Port Talbot Site है UK का National Grid PLC का इसके Port को Power Infrastructure प्रोवाइड करेगा ठीक है यह आपको याद रखना है जो की Steel Project से रिलेटिड है खेर यह important इतनी न्यूस है नहीं मुझे लगता नहीं कि एक्जाम में पावर इंफरस्ट्रक्चर रिक्वाइड टू स्विच इट्स Port Talbot Site तो अ गिवन Steel Project इस Port Talbot साइट को एक Steel Project के लिए बनाने के लिए यह collaboration किया जा रहा है ओके इतना याद रखो बाकी इसमें कुछ भी Important नहीं है ऐसा याद करने वाला तो हमारी पूरी News Finish हो चुकी है जो Important News थी आपको मैंने बता दी है Important News कुन कुन सी थी एक और दुबारा देख लो जो आपको याद करने ही करनी है उसके लावा अगर बाकी याद ना भी रहे तब कोई शू नहीं है एक याद करने ही आपको इंडियाज मार्किट केपलाजरेशन वगरह का दूस्रा आपको याद करना है ये वाली news जो कि क्रैसिल वाला था ठीक है तो ये आपको याद करना है तीसरा आपको याद करना है ये वाला news मूड़ी वाला Important है चोथ्था आपको याद करना है B.E.M.N वाला जिसमें Rear Drum Trucks देंगे 28 और चोथ्थे में EcoRab Report कर सकते हो याद रखो इसको ध्यान रखो बाकी क्या बता नेक्स टाइम तक आई जाए अगस सप्तेम्बर तक तो वो important जादा होगी और ये वाला भी याद कर ले क्योंसी country में collaboration करेंगे 5G के लिए तो वो देख लेना उसके बाद उसके बाद उसके बाद और important क्योंसी है यह important है ये याद कर लेना अच्छेज़ए और इसके बाद ये rights वाली भी important है क्योंगी बंगलाद के शाथ collaboration हो रहे है तो ये भी याद कर लेना और ये लोजिस्टिक वाली ये वाली unicorn वाली ये भी बहुत important है बाकी सबको ध्यान रखना इतना भी काफी है और ये भी याद कर लेना Indian oil वाला XP 100 और बाकी जो news है उनको आप अच्छे से रीड करो लेकिन जो भूत important है जो मैंने बताया है उसको बिल्कुर मत बूलना अगला lecture हम करेंगे science and tech का economic का नहीं होगा भया science and tech का होगा हमारा अगला lecture जो कि हम finish करेंगे and then we will finish June 1st and 2nd week के सारे parts और telegram group और channel जोइन कर लीजेगा कृपिया करके तो मिलेंगे अगले session में करेंगे